कॉंग्रेस अधचपत की कमान समालने के बाद राहूल गांधी के पहले M.A.T. दोरे में जहां एक और पार्टी कारकरता उनका गर्म जोशी से इस्तक्पाल कर रहे थे वहीं चंद समर्थक चाटकारता की हदें पार करने पर आमादा थे इन्होंने लखनों से लेकर गौरी गंस तक कई पोश्टर चस्पा किये जिनने राहूल गांधी को तीर कमान साधे भगवान राम के रूप में तो पीम मोती को दशानन के तोर पर दर्शाया एक पोश्टर में राहूल क्रेशन बताये गए ये भी धर्श दिखा कि 2019 में राहूल राज आएगा यानी राम राज आएगा अब कांग्रेस वाले उनको कुछ भी मान सकते हैं उनको मानने सका उन रोक सकता है लेकिन जो हमारे भगवान है वो हमारे भगवान है राहूल गांधी जी इंसान है वो इंसान ही रहा इससे पहले अमेठी के तिलोई में लगे पोस्टों में राहुल गांधी को पंडित राहुल गांधी, अरजुन अवतार और युग पुरुष तक का टाइडिल दिया जा चुका है। चने उधारी भगवान परश्राम का वंशज भी बताया जा चुका है। कुछ पोस्टों में उन्हीं नील कंट बुलेनात तक दिखा दिया गया। इस बार उन्हें राम कशन के अवदार के तोर पर दिखाया गया, तो दूसरी ओर उन पर पलटवार करने वाले पोस्टर भी जगे जगे चा गये। विबाद तूल पकड़ता देख, पुलिस को इन बेतुके पोस्टरों को हटवाना पड़ा। अब कॉंग्रेस बैक फूट पर है, इन पोस्टरों से पल्ला जाल रही है, तो वहीं बीजेपी कॉंग्रेस की नियत पर ही सवाल खड़े कर रही है। मांपसी चाटकार्ता सियासत के एहम हतियार है। इनकी बिना पर सत्ता की सीडियां चड़ने वालों की तादाद खासी रही है पर नेता को देवता बनाने की बेशर्म हरकतों में जब विपच्छी चेहरे स्याह किये जाते हैं तो करारा पलटवार भी होता है वार प्रतिवार के चलते हाला तलक हो जाते हैं और कभी कभी बेखाबू भी अब इसे समर्थकों का अतिउत्सा कहें या चाटुकार्ता की पराकाश था चरण वंदना की आतूरता में ये चापलूस नर और नारान के फर्क को बिसरा देते हैं अब इन्हें अपना नेता ईश्वर दिखे तब तक तो गनीमत है लेकिन जब विपच्छी को ये असूर के तोर पर दिखाने लगते हैं तो विवाद होना तै हो जाता है राहूल गांधी के अमेठी दौरे के दौरान छड़ा पोश्टर विवाद इसी की बानगी है